मुक्य मंत्री ने सीम राइस इसकूलों के 79 बहुनों का किया भूमी पुजन कटंगी सीम राइस इसकूल में हुआ प्रशारन प्रदेश के मुक्या सिवरासी चवहान ने शनिवार को इंडोर के अहिल्या आत्रम से प्रदेश भर में बनने वाले 79 सीम राइस इसकूलों का भूमी पुजन किया जिसमें 2519 करोड रुपई की लागत से इन इसकूलों का निर्मान होगा यहां कटंगी में भी सीम राइस स्कूल सुरू हो चुका है जिसकी मारत के निर्मान के लिए 42 करोड पचास लाग रुपई की रासी स्विक्रत की गई है जिसके चलते हैं कटंगी सीम राइस स्कूल में इंडोर में आयोजीत कारकरम का सीधा प्रसारन दिखाए गया मुक्य मंत्री ने कारकरम को शंबोदीत करते वे कहा कि मेरे मन में विचार आया कि मद्यप्रदेश के सरकारी स्कूलों के बेटा बेटियों में चमता प्रतीमा योगिता और बुद्धी है अगर इनके पढ़ने की बहतर विवस्ता हो जाए तो वे भी कमाल कर सकते हैं अब मेरा वह विचार स्यमराइज स्कूल के रूप में साकार हो सकता है यहां कटंगी में आयोजीत कारकरम में नगर परिसात अद्यक्ष योगेद्र ठाकूर सहीत शभीवाडों के पारसद बतोर अथिती के रूप में सामिल हुए वे प्राचार यतिन अगरवाल ने अंत में कटंगी स्यमराइज स्कूल की गति वीदियो से अवगत कराया इस मौके पर पारसद स्रीमत्ती गायतरी योगराटाकरे स्रीमत्ती सरीता दिमाक्चन टेमरे मनेश चौक से महेंद्र कटारिया स्रीमत्ती सवीता दीपक नांगमोते स्रीमत्ती मनीशा खुमे कोच्रे और शंजय चौक से सहीतन्य स्टाप की मौजूद गिरई कडंगी से मनेश चौग से कि एक यह है कि हर चोटे से छोटे कर्पे का जरी से गरीब अच्छी से अच्छी सिक्षा लहट कर रखे उसी उद्देश को पुटी के लिए सिहम राइश स्कूल की हर जगा इस्ताबना की गई है और यहां हमारे बड़े स्वबागी के बात है कि बालाट जिले में साथ सियब स्कूल की मुष्णा हुई है यहां हमारे लाडले मंत्री गौरी शंकर जी विश्यन की भी बहुत प्रयासों का भल है यहां पे आये हुए सबी सम्मानी गुरुजनों को मैं साधार अभिनम्न रखता को जिनकी मेनत का नतीजाय की उत्करष्ट स्कूल कटंगी का नाम पुर जिले में घुलता है यहां प्रचार मोड़ा से लेके गुरुजन बड़े परिश्रम से हम बच्चों को जिक्चा देते हैं जिसका नतीजा हमको दिखता है कि उत्रष्ट स्कूल के परसेटेट बोलो बालार जिले में एक अलग पैचान बनाए हुए है आप सभी को ने सीम राइस स्कूल उटकस्ट इस्कूल को सामिल करने में सभी को बहुत बहुत जर्पाब और अबार वक्त करता हूं जय हीनुग मैं यतीन रगरवार प्रचार हूं सीम राइस उटकस्त उध्याले का टंगी में आज जो आयो जन हुआ इसका मक्षद क्या था है आज पूरे मद्य प्रदेश में मानिय मुख मंत्री शिवराज सीम चोहां जी द्वारा इंदोर के अहिल्या वाई आसरम कर्मान के एक में इसके किस परकार की भवन वननना है किस परकार से परिसर वननना है और किस परकार की सिक्षाइद में दी जानी है उस पर हमारे माननी मुख्मंतरी जी ने प्रकास जाला और सभी बच्चों को उसका मानतर संदिया